नमस्कार दोस्तों भारत में कई रहस्य मैस्तान है जो आज भी वहां घटित होने वाली घटनाओं के कारण चर्चा का विशे रहते हैं इन रहस्य मैस्तानों में मुख्य रूप से सदियों पुराने किले वह मंधिर आते हैं आपने भारत के राज्य राजस्थान के किलों के बारे में तो सुना होगा और इन किलों से जुड़ी रहसे मई और हैरान करने वाली कहानियां भी सुनी होगी लेकिन आज हम आपको राजस्थान में स्थित एक ऐसे मंदिर के बारे में बताएंगे यह मंदिर राजस्थान में खजराहू मंदिर के नाम से भी जाना जाता है यह मंदिर लोगों को अपनी और आकर्शित तो करता है लेकिन इस मंदिर की सच्चाई जानकर कोई भी शाम होने के बाद इस मंदिर में रुकने की हिम्मत नहीं जुटा पाता यहां रुकने वाला इंसान बन जाता है पत्थर का किराडू के मंदर के बारे में लोगों का मानना है कि स्थान पर शाम होने के बाद जो भी रुकता है वे पत्थर का बन जाता है या फिर मारा जाता है लोगों का यह भी कहना है कि पत्थर बन जाने के डर से शाम होते ही सारा इलाका पूरी तरह से खाली हो जाता है लेकिन यह भी हो सकता है कि सुनी सुनाई बातों के चलते लोगों के मन में एक डर या वहम घर कर गया है लेकिन इस मान्यता के पीछे कोई कहानी जरूर है जिसका प्रमान इस मंदिर से कुछ दूरी पर स्थित गाउं सेहनी में मौझूद एक औरत की पत्थर की मूर्ती है मंदिर से जुड़ी कथा इस मंदिर से एक कथा जुड़ी है जिसके अनुसार कई साल पहले किराडू गाउं में एक तपस्वी साधू का आगमन हुआ यह तपस्वी साधू अपने शेश्यों के साथ यहां पर आये थे अपने साथियों और शेश्यों को इस स्थान पर चोड़कर मेहतपस्वी साधू तीर्थों के दर्शनों के लिए चले गए इस दौरान शेश्यों की सहत खराब हो गई उनकी सहत खराब होने पर गाउं बासियों ने उनकी किसी परकार की सहायता नहीं की वापिस आने पर अपने शिश्यों की ऐसी हालत देखकर साधू ने गुसे में आकर गाउं वासियों को शाप दिया कि तुम लोगों के दिल पत्थर के हैं जिनें बिमार लोगों पर दया नहीं आई इसलिए तुम सब लोग पत्थर के हो जाओ आज भी मौजूद है कुमहारन की मूरती इसी गाउ में कुमहारन भी रहती थी उसने साधू के शिश्यों की पूरी मदद वासिवा की तपस्वी साधू ने केवल उस महिला पर ही दाया की और कहा कि तुम यहां से चली जाओ लेकिन इस बात का ध्यान रखना कि जाते समय पीछे मुड़ कर मत देखना कहते हैं कि वहां से जाने के बाद कुमहारन के मन में साधू की कही बात को लेकर संधे हुआ और जैसे ही उसने पीछे मुड़ कर देखा तो यह पत्थर की बन गई मंदिर के नजदीक के सिहनी नामक गाउं में कुमहारन की पत्थर की मूर्ती आज भी मौजूद है इश्राप के कारण ही लोगों में डर है कि जो इस थान पर रात के समय रुकेगा वह इंसान भी पत्थर का बन जाएगा मंदिर के निर्मान काल की नहीं है स्टीक जानकारी इस मंदिर का निर्मान किसने करवाया इसके बारे में कोई भी पुक्ता परमान नहीं मिलते लेकिन फिर भी स्थान पर विक्रम समवत बारहा के तीन शिला लेख तेखने को मिलते हैं पहला शिला लेक गुजरात के चालुक के कुमार पाल के समय का है और विक्रम समवत 1209 से संबंदित है दूसरा शिला लेक विक्रम समवत 1218 यानी 1161 इस्वी का है इस शिला लेक पर परमार सिंदुराज से लेकर सोमेशवर तक की वंशावली का वर्नन किया गया है तीसरा शिला लेक विक्रम सम्मत 1235 से सम्मन्दित है जो गुजरात के चालुके राजा भीम देव दित्ये के सामंत चोहान मदन ब्रहम देव का है इतिहास कारों का मानना है कि किराडु मंदिर का निर्मान 11 में श्ताबदी में किया गया था और इसका निर्मान परमार वंच के राजा दुलशाल राज और उनके वंचशोगे द्वारा करवाया गया था बड़ी संख्या में आते हैं प्रेटक चाहिए मंदिर पुराना हो चुका है और विरान पड़ा है लेकिन आज भी बड़ी संख्या में लोग इस प्राचिन धरोहर की भववेता और शान को देखने के लिए आते हैं जो आज भी अपने अंदर कई तरह के राज और रहस से दबाए बैठा है और इंसानों के पत्थर में बदलने वाली सचाई को जानने के लिए आज भी लोगों के दिलों में जिग्यासा जूंकी त्यूं है सो दोस्तों यह थी किराडू के मंदिर से जुड़ी जानकारी हर दिन नए और बेहतरिन वीडियो देखने के लिए चैनल डी फाइव हिंदी को जुरूर सब्सक्राइब करें और इसी तरह के बेहतरिन आर्टिकल्स पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये गे लिंक को क्लिक करें जुड़े रहें चैनल डी फाइव हिंदी के साथ